बृत्यू जीवन का कड़वा सत्ते हैं लेकिन इससे बचा नहीं जा सकता। बहा जाता है कि इसकी बहुष्यवाणी कोई नहीं कर सकता। लेकिन सुएम महाकाल ने मोत का वरणन स्रीव महापुराण में किया है। मोत दुनिया का सबसे बड़ा रहस्य है। इसके बाद की दुनिया के बारे में कोई नहीं जानता। वे सुनी बातें तो बहुत हैं लेकिन सचाए कोई नहीं जानता। ज़्यादातर लोग इससे जुड़े राज जानना चाहते हैं। लेकिन जब जानने की कोशिश करते हैं तो हाथ कुछ नहीं आता है। कुछ रहा शोका वर्णन सीव महापुराण में किया गया है जिने सुयम महाकाल ने बताया है। मुछ से जुड़े कुछ ऐसे संके जो बगवान सीव ने बताये हैं। सीव पुराण में लिखा है जब सूर्य और चंद्रमा दिखाए दे लेकिन फिर भी दिसाइन ना जान पड़े तो समझ ये ऐसे वेक्ति की मरत्यु अगले छह महिने में निच्छ थे। वो वेक्ति जिसे चंद्रमा और सूर्य के आसपास आले और लाल रंका घेरा दिखाए दे उसकी मरत्यु 15 जिनों के अंदर अंदर हो सकती है। ऐसा सीव पुराण में स्वेम माकाल ने कहा है। जब आकास में शप्त रिशी तारा मंडल के दर्सन ना हो ऐसे वेक्ति की जिन्दगी मात्र छह महिने ही बाकि होने की संभाव न रहती है। चंद्रमा और तारों का ठीक से न दिख पाना आने वाले एक महिने में मोत का संकेत है। शिव पुराण के अनुसार दुरू तारा ना दिख पाना छह मैने के अंदर मोत का संकेत माना गया है। चंद्रमा या सुर्य का रंग अगर काला नजर आने लगे और सभी दिसाएं घुंती हुई लगे तो समझ ये छह मैने के अंदर जीवन खत्म होने होला है। शिव पुराण में कहें गई ये मानने ताएं राचिन काल में प्रयोग में लाई जाती थी। इन विद्याओं का प्रयोग वेक्ति के अंतिम काल को समझने में किया जाता है। वेक्ति के सरीर का सफेद या पीला पढ़ जाना, साथी सरीर पर लाल चक्ते पढ़ जाना इसे संकेत वेक्ति के आने वाले छह मैने की मरत्यों के संकेत देते हैं। इसे इंसान का जीवन खत्रे में माना जाता है वो वेक्ति जिसकी इंद्रिया काम करना बंद कर दे मुह कान आख नाग आदी सही तरह के से काम ना करें इसे वेक्ति की मरत्यू छह मैने के अंदर हो सकती है ऐसा वेक्ति जिसका मौ और गला बार बार सूपने लगे, पानी पीने पर भी अपती मासूश ना हो, ऐसे वेक्ति की मरत्यू छए मैने के अंदर हो सकती है। वेक्ति जिसका बाया हाथ अंगडाय लेने पर दर्द करता हो और हफ्ते बड़ से ज़्यादा फड़क रहा हो, तो ऐसे वेक्ति की मरत्यू एक मैने के अंदर हो सकती है। होने वाली आवाज भी सुनाए न देतो, ऐसे वेक्ति अगली छह मेने में काल के ग्रास में समा सकता है। इन बातों का जिक्र सीव महापुराण में या गया है।